हिंदी दर्शन में आपका स्वागत है। हम डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी की पुस्तक हिंदी साहित्य का सरल इतिहास पुस्तक का अध्ययन कर रहे हैं। पिछली कक्षाओं में हमने आदिकाल और भक्तिकाल का अध्ययन कर लिया है। आज की कक्षा में हम रीतिकाल का अध्ययन करेंगे। रीतिकाल को आज से प्रारंभ करेंगे। देखिए, इस पुस्तक में से हिंदी की लगभग प्रतियोगी परीक्षाओं में प्रश्न पूछा जाता है। ये छोटी सी पुस्तक है, आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध होगी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। तो हमें इसकी एक एक लाइन को ध्यान से पढ़ना है। इसी वजह से हम इस पुस्तक का संपूर्ण अध्ययन कर रहे हैं और साथ ही साथ आपको जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं वो भी बताए जा रहे हैं। तो आइए देखते हैं रीतिकाल को। रीतिकाल का समय आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने विक्रम संवत सत्रह सौ से उन्नीस सौ ईस्वी माना है और विश्वनाथ त्रिपाठी जी ने इसका समय सत्रह सौ से अठारह सौ पचास ईस्वी माना है। रीति जो शब्द है, रीति जो शब्द है इसकी व्युत्पत्ति रिंग धातु में तिच प्रत्यय जुड़ने से हुई है। रिंग धातु में तिच प्रत्यय जुड़ने से हुई है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है मार्ग। अर्थात ऐसा काव्य जिसमें काव्य के लिखने का मार्ग या तरीका बतलाया जा रहा है उसे रीति काव्य कहते हैं। सामान्यतः संस्कृत के लक्षण ग्रंथों का अनुकरण करके, जैसे रस, अलंकार, छंद, गुण, रीति, नायिका भेद आदि का विवेचन करने के लिए जो साहित्य हिंदी में रचा गया उसे रीति काव्य कहा जाता है। डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार विशिष्ट रचना पद्धति एवं विशिष्ट नियमों की दृष्टि में रखकर जो काव्य लिखा गया हिंदी में उसे रीति काव्य कहा गया। अधिकतर इतिहासकारों के अनुसार रीति का काव्य आम जनता का काव्य ना मानकर दरबारी संस्कृति का काव्य माना जाता है और शुक्ल जी ने हिंदी साहित्य के उत्तर मध्यकाल को रीतिकाल के नाम से संबोधित किया है। रीतिकाल के नामकरण के विषय में अगर हम जानें तो अलग-अलग विद्वानों ने रीतिकाल को अलग-अलग नाम से संबोधित किया है। मिश्र बंधु इसको अलंकृत काल नाम देते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो रीतिकाल नाम दिया गया है वह आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी द्वारा दिया हुआ है। विश्वनाथ प्रसाद मिश्र जी की हम बात करते हैं तो उन्होंने श्रृंगार काल कहा है। रमाशंकर शुक्ल रसाल ने इसे कला काल कहा है। जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन ने इसे आर्ट्स पोएटिका कहा है और इसी प्रकार रामकुमार वर्मा ने इसे कलाकाल नाम दिया है। रीतिकाल का उदय क्यों हुआ? एकदम से ऐसे क्या कारण रहे हैं? क्या वजह रही है जिसकी वजह से भक्ति की धारा जो प्रवाहित हो रही थी वह थम सी गई और रीतिकाल का उदय हुआ? तो रीतिकाल के उदय को लेकर के भी अलग अलग विद्वानों के अलग अलग विचार हैं कि एकदम से भक्ति के बाद रीतिकाल क्यों आया। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी मानते हैं कि आश्रयदाताओं की रुचि के कारण रीतिकाल काव्य का उदय हुआ, अर्थात अपने आश्रयदाताओं की रुचि के कारण, जैसे राजा लोग थे उनके आश्रय में जो कवि रहते थे उनकी रुचि की वजह से रीतिकाल का उदय हुआ है। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी कहते हैं कि संस्कृत साहित्य से प्रेरणा और प्रभाव लेकर के रीतिकाल का उदय हुआ है। संस्कृत साहित्य में अनेक प्रकार के लक्षण ग्रंथ लिखे गए थे, अतः उनसे प्रेरित होकर हिंदी साहित्य में भी रीति काव्य लिखा जाने लगा, ये मानते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। लेकिन नगेंद्र मानते हैं कि जीवन की बाह्य अभिव्यक्ति से निराशा की वजह से रीतिकाल का उदय हुआ है। क्यों? क्योंकि दरबारी संस्कृति का प्रभाव होने के कारण उस समय के कवि हताश और निराश हो गए थे, अतः अपनी निराशा को दूर करने के लिए काव्य रचा गया। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि उस समय की जो परिस्थितियाँ रही, जो प्रवृत्तियाँ रही और जो रीतिकालीन साहित्य था उसमें रीति का निरूपण और श्रृंगारिकता की प्रवृत्ति को देखते हुए जो भक्ति की जो धारा बह रही थी वह थम सी गई या कम हो गई। रीतिकालीन जो समय आया उसमें भक्ति की जो अत्यधिक, या यूँ कहें कि भक्ति का जो रूप हमें भक्तिकालीन साहित्य में देखने को मिलता है वह हमें रीतिकालीन जो समय है उसमें देखने को नहीं मिलता। फिर धीरे धीरे जो रीतिकाल होता है वह भी समाप्त होने को लगता है और लगभग 200 वर्षों के अल्प समय में इसका भी पतन हो जाता है। और पतन के भी कई कारण रहे हैं, जैसे लोकमंगल की अभाव, भावना का अभाव माना जाता है, इसमें चमत्कार की अतिशयता, पांडित्यपूर्ण शब्दों का प्रयोग मिलता है और यूँ कहते हैं कि अत्यधिक रसिकता और श्रृंगारिकता की प्रवृत्ति की वजह से भी फिर रीतिकाल धीरे धीरे समाप्त होने लगता है। रीतिकालीन साहित्य की प्रमुख प्रवृत्तियों में रीति निरूपण और श्रृंगारिकता की प्रवृत्ति हमें देखने को मिलती है। तो हम रीतिकाल का अध्ययन करते हैं, आइए देखते हैं सामान्य परिचय इसका। रीतिकाल में निर्दिष्ट काव्य रीति या प्रणाली में कविता करना साहित्य की प्रधान प्रवृत्ति हो गई थी। इस काल में रीति, कवित रीति और सुकवि रीति शब्दों का प्रचलन हो गया था लगता है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इन्हीं प्रयोगों को ध्यान में रखते हुए इस काल को रीतिकाल नाम दिया। तो जो रीतिकाल नाम है वह किसके द्वारा सुझाया हुआ है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के द्वारा, जिन्होंने इसे उत्तर मध्य उत्तर मध्यकाल कहा है।
लक्षण ग्रंथों में कविता के विभिन्न अंगों का निरूपण किया जाता है। इस काल में काव्यांग निरूपण को कविता करने का बहाना बना लिया गया है, यानी लक्षण ग्रंथों को लक्ष्य ग्रंथ भी बना लिया गया है। इस काल की कविता प्रधानतः श्रृंगार रस की है। इस काल की कविता रचना में श्रृंगार और रीति यानी रचना विधि एक दूसरे से कैसे जुड़े हुए हैं, इसे जानने के लिए हमें कुछ बातों का ध्यान देना पड़ेगा, कुछ बातों पर ध्यान देना पड़ेगा। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी कहते हैं कि इस समय आर्थिक दृष्टि से समाज में स्पष्ट रूप से दो श्रेणियां हो गई। एक तो उत्पादक वर्ग, जिसमें प्रधान रूप से किसान और किसानी से संबंध रखने वाली जातियां जैसे बढ़ई, लोहार, कहार और जुलाहा इत्यादि थे, और दूसरा वर्ग राजा, रईस या नवाब या भोक्तृ का सहायक था। दोनों का परस्पर संबंध क्रमशः क्षीण होता गया और मुगल काल के अंतिम दिनों में इन दोनों की दुनिया लगभग अलग हो गई। इन दो वर्गों के मध्य में कवियों, चित्रकारों, संगीतज्ञों आदि कलावंतों का वर्ग था, जो प्रायः उत्पादक वर्ग से उत्पन्न होता था, किंतु भोक्ता वर्ग की स्तुति और मनोरंजन करके जीविका का निर्वाह करता था। जिस वर्ग को प्रसन्न करना होता था उसके जीवन और रुचियों का पता होना चाहिए था। द्विवेदी जी के मतानुसार इस काल में कवि शिक्षा के ग्रंथ इसी आवश्यकता की पूर्ति करते थे। संस्कृत में लक्षण ग्रंथ आचार्य लिखते थे, कवि नहीं। अर्थात लक्षण ग्रंथों की रचना कौन करते थे? संस्कृत में आचार्य करते थे, कवि नहीं करते थे। वे निरूपण की प्रक्रिया में लक्षण बताकर उदाहरण के रूप में प्रसिद्ध कवियों की रचनाएं अपनी बात को सुस्पष्ट या प्रमाणित करने के लिए प्रस्तुत करते थे। हिंदी में यह प्रवृत्ति भिन्न रूपों में चली। यहाँ लक्षण ग्रंथों के लक्षण भी अपने और उदाहरण भी अपनी ही कविताओं के हुआ करते थे। लक्षण तो परंपरा से प्राप्त होते थे, उन्हें ग्रंथकार अपने शब्दों में प्रस्तुत कर देते थे, किंतु कविताओं में उनकी मौलिकता होती थी। इसलिए कहा जाता है कि रीतिकाल के लक्षण ग्रंथकार वस्तुतः कवि होते थे। संस्कृत में कौन होते थे? आचार्य होते थे। और अपने यहाँ यह स्थान किसने ले लिया? कवियों ने। आचार्यत्व को तो उन्होंने कविता करने का बहाना बना लिया था, फलतः हिंदी में आचार्य और कवि दोनों एक ही व्यक्ति होने लगे। अर्थात जहाँ संस्कृत में आचार्य होते थे वह वह स्थान हिंदी में कवि और आचार्य का एक ही व्यक्ति ने ले लिया। इस प्रणाली से इस काल में प्रचुर और उत्कृष्ट रचनाएं हुई। इस काल में भक्ति में से धार्मिकता का तत्व क्रमशः कम होता गया। अर्थात भक्ति काल में जो धार्मिकता की प्रधानता रही, भक्ति की जो धारा प्रवाहित हुई, जो भक्ति आंदोलन अखिल भारतीय बना, उसकी जो प्रधानता है वह क्रमशः कम होती चली गई। फलतः भक्ति जो मूलतः प्रेम है धीरे धीरे लौकिक श्रृंगार में प्रवर्तित होती गई। अर्थात यहाँ जो श्रृंगारिकता की प्रवृत्ति है रीतिकाल में वह हमें अधिक देखने को मिलती है। दरबार में पहुंचकर वह व्यापक अर्थ में लौकिक प्रेम भी नहीं रह सकी। उस समय हिंदी क्षेत्र में छोटे छोटे राजे नवाब थे जो केंद्रीय सत्ता द्वारा अनुशासित होते थे। वे वीरगाथाकालीन सामंतों की तरह आपस में लड़ नहीं सकते थे। वे अपने झूठे पराक्रम, दान की प्रशंसा परक कविताएँ सुनने और भोग विलास का उद्दीपन करने वाली रचनाओं में भी रुचि रखते थे। ऐसा काव्य दरबारी काव्य कहलाता है जो आश्रयदाताओं की रुचि को ध्यान में रखकर उनकी कृपा प्राप्त करने के लिए रचा जाता है। दरबारी कविता में एक रसता तो होती ही है, उसमें प्रधानतः मुक्तक ही रचने का अवकाश होता है, क्योंकि कवियों में आश्रयदाता को तत्काल प्रसन्न करने की होड़ होती है, इसलिए चमत्कार प्रियता, आलंकारिकता, अतिशयोक्त आदि दरबारी कविता की प्रमुख प्रवृत्तियाँ बन जाती हैं। दरबारी कविता की प्रमुख जो प्रवृत्तियाँ हैं वो कौन सी बन जाती है? चमत्कार प्रियता, आलंकारिकता, अतिशयोक्तिपूर्ण बढ़ा चढ़ाकर वर्णन करना। और यही वजह है कि रीतिकालीन साहित्य 200 वर्षों तक के अल्प समय को ही प्रभावित कर पाया और धीरे धीरे इसका फिर पतन होने लगा। शिवाजी, छत्रसाल जैसे आश्रयदाता पराक्रमित हो, पराक्रमी थे तो भूषण की कविताएँ भी श्रृंगारहीन होकर भी वीर रसात्मक है। एकमात्र कवि जो रीतिकालीन वीर रस से ओतप्रोत कविताएँ लिखती हैं, कौन? भूषण। लेकिन यह समझना भूल होगी कि इस काल की सभी रचनाएँ दरबारी हैं, यानी इस काल में ऐसा साहित्य भी लिखा गया जो रीति से मुक्त या यूँ कहें कि दरबार से मुक्त था, रीति से मुक्त नहीं, दरबार से मुक्त था। अर्थात ऐसा नहीं है कि जो संपूर्ण साहित्य है वही ही वह दरबार में रहकर ही लिखा गया। वस्तुतः दरबारीपन का विरोध भी इस काल की कविता में मिलता है। अब आपसे कथन कारण वाले प्रश्न में यहाँ पूछा जा सकता है कि कौन सा कथन सत्य है या कौन सा कथन असत्य है, तो आपको यहाँ दे दिया जाता है कि दरबारीपन का विरोध भी रीतिकाल में हमें देखने को मिलता है, तो यह कथन बिल्कुल सही हो जाएगा, बिल्कुल सही है। उत्कृष्ट प्रेम की कविताओं की भी कमी नहीं है रीतिकाल में। दरबारीपन तो रीतिकाल की एक प्रवृत्ति ही है, अर्थात दरबारीपन जो है वह रीतिकाल की एक प्रवृत्ति है। रीतिकाल में प्राकृत अपभ्रंश की शुद्ध इहलौकिकता काव्यधारा फिर से प्रवाहित होती दिखाई पड़ती है, अर्थात जो प्रवृत्ति हमें आदिकाल में देखने को मिलती है वह प्रवृत्ति हमें रीतिकालीन साहित्य में एक बार फिर दिखाई पड़ती है। गाथा सप्तशती, आर्य सप्तशती जैसी मनोहारी सामान्य गृहस्थ जीवन की श्रृंगारिक रचनाओं की परंपरा रीतिकालीन रचनाओं में भरपूर मिलती है।
इनमें लोक जीवन में पारिवारिक प्रेम, मिलन, विवाह आदि की मार्मिक अभिव्यक्ति हुई है। रीतिकाल ऐसे सरस मुक्तकों की दृष्टि से हिंदी का सर्वाधिक संपन्न काल है। इस काल में साथ ही साथ भक्ति काव्य भी रचा जाता रहा। अवश्य ही रीतिकालीन भक्ति काव्य में पूर्व मध्यकालीन भक्ति काव्य की अग्नि नहीं है, वह भी दरबारीपन से धूमिल है। इसमें कबीर, सूर, जायसी, तुलसी की व्यापकता ढूँढने पर आपको निराश होना पड़ेगा। अर्थात यह व्यापकता अगर हम रीतिकाल में ढूंढेंगे तो हमें निराशा ही हाथ लगेगी। अर्थात इनकी व्यापकता हमें रीतिकाल में देखने को नहीं मिलती है और रीति रीति निरूपण और श्रृंगारिकता की प्रवृत्ति हमें इस काल में अधिक देखने को मिलती है। इस काल के कविता का परम उत्कर्ष प्रेम से रीतिमुक्त कवियों की रचनाओं में मिलता है। ये कवि प्रेम की पीर के कवि हैं और इनकी विरह भावना सूफी कवियों जैसी है। ये जो रीतिमुक्त कवियों की रचनाओं में हमें देखने को मिलता है, वो जो उत्कर्ष प्रेम देखने को मिलता है, ये प्रेम की पीर के कवि हैं जो किससे मिलते हुए हैं? विरह भावना किससे? सूफियों से मिलती जुलती है, जैसे घनानंद, आलम, बोधा, ठाकुर, इस धारा के कवि हैं रीतिमुक्त काव्य धारा के। रीतिकालीन काव्य को तीन भागों में बांटा जा सकता है, रीतिबद्ध धारा, रीति सिद्ध धारा और रीति मुक्त काव्य धारा। रीतिकालीन जो कवियों का वर्गीकरण है, यह करने वाले हैं डॉक्टर विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने ये विभाजन किया है। अगर आपसे प्रश्न बनाकर पूछ लिया जाता है कि यह विभाजन किसने किया है, रीतिबद्ध, रीति सिद्ध और रीति मुक्त, तो यह विभाजन किया है विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। अब आपसे यहाँ एक और प्रश्न पूछा जा सकता है कि यह विभाजन तो इन्होंने किया है, लेकिन रीतिबद्ध धारा में कौन से कवि आएंगे, रीति सिद्ध धारा में कौन से कवि आएंगे और रीति मुक्त धारा में कौन से कवि आएंगे। तो रीतिबद्ध काव्य धारा की अगर हम बात करें तो केशव, चिंतामणि मतीराम, देव, सुरती मिश्र, मंडन मिश्र, पद्माकर, जसवंत सिंह, कुलपति मिश्र, भिखारी दास, सोमनाथ, कुमारमणि, ग्वाल कवि, भूषण, रसलीन, तोष और पद्माकर का नाम हमें प्रमुखतः देखने को मिलता है। रीतिमुक्त कवियों की अगर हम बात करते हैं, रीति ये रीतिबद्ध कवि हो गए और रीतिमुक्त कवियों की अगर हम बात करते हैं तो घनानंद, आलम, बोधा, ठाकुर और द्विजदेव, और इनके अलावा जो बचे हुए कवि हैं वो सभी आएंगे रीति सिद्ध कवियों में। रीति सिद्ध कवियों में सबसे जो प्रतिनिधि कवि है, सबसे महत्वपूर्ण कवि हैं जिनका हम नाम लेते हैं, वो है कविवर बिहारी जी। रीतिबद्ध काव्य धारा के कवि, इस धारा के कवियों ने अलंकार, नायिका भेद आदि के लक्षण बनाकर उनके उदाहरण स्वरूप काव्य रचे, जैसे केशव, पद्माकर और मतीराम। ये लक्षण ग्रंथकार मूलतः कवि थे, अर्थात यहाँ आचार्य नहीं, ये जो लक्षण ग्रंथों की रचना करते थे ये मूलतः क्या थे? कवि थे। इन्होंने क्या किया?
जो अलंकार नायिका भेद के लक्षण बताकर फिर उदाहरण स्वरूप काव्य रचे। अर्थात संस्कृत के लक्षण ग्रंथों के आधार पर रीति बंधन में बंध कर ही इन्होंने ये लक्षण ग्रंथों की रचना की, इस वजह से ये रीतिबद्ध कवि कहलाए। रीति सिद्ध कवि, इस काव्य के कवि लक्षण उदाहरण की पद्धति तो नहीं अपनाते हैं, अर्थात ये वाली पद्धति तो ये नहीं अपनाते हैं, किंतु रचना करते समय लक्षणों का ध्यान अवश्य रखते हैं, जैसे बिहारी। इसलिए इन्हें रीति सिद्ध काव्यधारा के कवि कहा गया है। और रीति मुक्त काव्यधारा के कवि, इस काव्यधारा के कवि लक्षण उदाहरण की न तो पद्धति अपनाते हैं और न ही लक्षणों का ध्यान रखते हैं। ये प्रेम के विशेषतः विरह के उन्मत्त गायक कवि हैं। घनानंद, आलम, बोधा, ठाकुर आदि रीति मुक्त या स्वच्छंद धारा के कवि हैं। ये कवि स्वाभिमानी भी हैं। इनमें रीतिबद्धता और दरबारीपन के प्रति विद्रोह का भाव है। अब यही बात जो हमने पहले बात करी थी कि ऐसा काव्य जरूरी नहीं है कि रीतिकाल में जो संपूर्ण साहित्य है वह दरबारी साहित्य है, यहाँ दरबारीपन का विरोध भी हुआ है, विद्रोह भी हुआ है। तो वो किसने किया है? रीति मुक्त कवियों ने, घनानंद, आलम, बोधा, ठाकुर और द्विजदेव ने। इस काल की प्रमुख काव्य भाषा ब्रज भाषा रही है। कवित, सवैया, दोहा आदि प्रमुख छंद रहे हैं। रीतिकालीन कविता के दरबारीपन पर फारसी काव्य का थोड़ा बहुत प्रभाव पड़ना स्वाभाविक था। दरबारी कविता प्रधानतः मुक्तकों में है और अलंकार बहुल है। शिव कवि नामक एक अज्ञात प्राय कवि ने कहा है, लक्ष्मी तिहारी एक कृपा की कटाक्ष बिनु केते क्रूर धुरतन के बदन ध्यारबे। ये शिव कवि हैं, कोई अज्ञात प्रिय कवि जिन्होंने दरबारी कविता की मुक्तकों में जो रचना करी है उसके विषय में बताया गया है। झूठे मही पालन के झूठे गुण गाए गाए बानी भाषा के विषय में बताया कि ब्रजभाषा का प्रयोग यहाँ हुआ है। बानी जगरानी तासो बैठे ठानी बेपरे कहे सिख विनी दाता सुम को बखानियत रनत भी मुख सुर ठहरावे परे काहू के न धन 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 के निज पेट धन के दौलत के मंधन के ढीक जाई बोपरे। अब हम जो रीतिकाल के प्रमुख कवि हैं उनका परिचय देखेंगे, रीतिकालीन कवियों का अध्ययन करेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।